दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज को देखेंगे। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से।
पहली खबर में देखिए, बिहार में शिक्षक नियुक्ति जल्द, एक माह के अंदर नियमावली। शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर ने ट्वीट करके दी जानकारी, कहा जिला प्रशासन के नेतृत्व में होगी बहाली। जी हाँ देखिए, बिहार में जल्द ही सातवें चरण की शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया शुरू होने वाली है। यह जानकारी बिहार के शिक्षा मंत्री डॉक्टर चंद्रशेखर ने ट्वीट करके दी है। उन्होंने लिखा कि एक माह के अंदर नियोजन से जुड़ी नियमावली आपके बीच में आ जाएगी। साथ ही उन्होंने लिखा कि जल्द ही सातवें चरण की नियुक्ति होने जा रही है। वर्ष 2023 नियुक्ति का वर्ष होने वाला है। कोई अभ्यर्थी घबराए नहीं, महीना भर के अंदर नियोजन नियमावली आपके बीच में आ जाएगा। सारी मेगा सूची योग्यता और शिक्षक पात्रता परीक्षा के आधार पर बनेगी और जिला प्रशासन के नेतृत्व में बहाली होगी। साथ ही डॉक्टर चंद्रशेखर ने अन्य ट्वीट में लिखा कि पहले 9000 इकाई थी, अब ये अड़तीस इकाई में नियुक्ति पत्र का बंटवारा होगा। किसी गड़बड़ी की कोई गुंजाइश नहीं रही। बड़ी खबर में देखिए, पटना में गंगा में तैरते रेस्टोरेंट का मजा लीजिए। डिप्टी सीएम तेजस्वी ने एमबी गंगा का फिर किया उद्घाटन, तीन सौ रुपये होंगे खर्च। जी हाँ देखिए, बिहार का पहला तैरता रेस्टोरेंट एमबी गंगा बिहार छह साल के अंतराल के बाद अब तैयार है। इसका उद्घाटन शुक्रवार को बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव द्वारा किया गया। इस फ्लोटिंग रेस्टोरेंट के खुलने से पटना के लोग गंगा में तैरते हुए खाने का लुत्फ उठा सकेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस फ्लोटिंग रेस्टोरेंट को आईआईटी खड़गपुर के इंजीनियरिंग की मदद से पूरी तरह से रिपेयर किया गया है। इस क्रूज की मरम्मत के लिए सरकार ने सेंधा सम्राट डेवलपमेंट एवं सर्विस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को चुना था। बता दें कि इस पर सफर के लिए प्रति व्यक्ति प्रति घंटा तीन सौ रुपये खर्च करने होंगे। खास मौके या आयोजन के लिए इसे बुक भी किया जा सकता है। इसके लिए पच्चीस हजार से लेकर इक्यावन हजार रुपये तक खर्च करने होंगे। बड़े खबर में देखिए, विश्वविद्यालय के टॉप सौ छात्रों को विदेश में शिक्षा दिलाएगी सरकार। जी हाँ देखिए, राज्य के सभी विश्वविद्यालय के टॉप सौ विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा दिलाने के लिए बिहार सरकार विदेश भेजेगी। यह पूरी तरह निःशुल्क होगा, यानी इस पर आने वाले खर्च राज्य सरकार वहन करेगी। टॉपर छात्रों की सूची विश्वविद्यालय उपलब्ध कराएंगे, जिसके अनुसार छात्रों को विदेश भेजा जाएगा। यह घोषणा उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने शुक्रवार को पटना वीमेंस कॉलेज के वेरोनिका ऑडिटोरियम के उद्घाटन के दौरान की। उन्होंने कहा कि अगर कॉलेज प्रशासन किन्हीं छात्रों को विशेष ट्रेनिंग के लिए विदेश भेजना चाहते हैं तो उसका भी इंतजाम बिहार सरकार करेगी। साथ ही उन्होंने कहा कि शिक्षा के क्षेत्र में देश भर में टॉप पाँच में बिहार का स्थान है। बिहार सरकार पूरे बजट का सोलह फीसदी शिक्षा पर खर्च करती है। पटना वीमेंस कॉलेज में सकारात्मक एनर्जी है। कहा कि जाति धर्म से ऊपर हमारा संविधान है।
बड़ी खबर में देखिए, बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए जल्द शुरू होंगे आवेदन, सिलेबस में नहीं होगा बदलाव। जी हाँ देखिए, राज्य के सरकारी और निजी बीएड कॉलेज में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा अप्रैल के पहले सप्ताह में हो सकती है। मार्च के अंतिम सप्ताह में एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। आवेदन प्रक्रिया पंद्रह से बीस फरवरी के बीच आरंभ होगी। प्रवेश परीक्षा के आधार पर राज्य भर में करीब 330 कॉलेजों में लगभग पैंतीस हजार सीटों पर नामांकन होगा। वहीं देखिए, राजभवन ने एक बार फिर से ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय को बीएड परीक्षा कराने की जिम्मेदारी सौंपी है। पिछले दिनों बीएड नामांकन समिति की बैठक कुलपति की अध्यक्षता हुई। इसमें नामांकन प्रक्रिया के संभावित तिथियों पर विचार विमर्श किया गया। वहीं देखिए, कुलपति ने बताया कि 20 जून तक नामांकन प्रक्रिया पूरी कर लेनी है। 1 जुलाई से नया सत्र शुरू होगा। बीएड नामांकन प्रक्रिया के लिए जल्द एजेंसी का चयन किया जाएगा। आवेदन शुल्क एक हजार से बारह सौ रुपये रखा गया है। राशि ऑनलाइन जमा होगी। सभी विश्वविद्यालय के उसके अंतर्गत आने वाले कॉलेजों की सूचना मांगी गई है। साथ ही आपको बता दें कि कई विश्वविद्यालयों में बीएड कॉलेज की संख्या बढ़ी है। बड़ी खबर में देखिए, आम बजट के बाद महंगाई का झटका, अमूल ने तीन रुपये प्रति लीटर बढ़ाए दूध का दाम। जी हाँ देखिए, बजट के तुरंत बाद अब देशवासियों को महंगाई का एक और झटका लगा है। अमूल ने तीन रुपये प्रति लीटर दूध के दाम बढ़ा दिए हैं। अमूल ने बयान जारी कर बताया कि दूध के दाम तीन रुपये प्रति लीटर बढ़ा दिए गए हैं। दूध के बढ़ते हुए दाम कल यानी तीन फरवरी से लागू हो गया है। अमूल कंपनी के मुताबिक अब अमूल ताजा आधा लीटर दूध सत्ताईस रुपये में मिलेगा, जबकि इसके एक लीटर पैकेट के लिए चौवन रुपये चुकाने होंगे। अमूल गोल्ड यानी फुल क्रीम दूध का आधा किलो का पैकेट अब तैंतीस रुपये का मिलेगा, जबकि इसके एक लीटर के लिए छियासठ रुपये चुकाना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अमूल ने पिछले साल अक्टूबर में कीमतों में दो रुपये प्रति लीटर की बढ़ोतरी की थी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार में आसान होगा सफर, जल्द शुरू होगा दरभंगा से असम तक चार लेन सड़क, इन जिलों को भी फायदा होगा। जी हाँ देखिए, राजधानी पटना जिले में फतुहा और धनरूआ अंचल में असम दरभंगा फोर लेन के निर्माण के लिए जमीन का अधिग्रहण होना है। सीओ के साथ डीसीएलआर जमीन अधिग्रहण मामले में तेजी लाने के लिए लगे हुए हैं। सबसे पहले किसानों की जमीन निपटारे में तेजी है, जिनकी जमीन अलाइनमेंट वाले हिस्से में आ रही है, सभी के जमीन के कागजात को तैयार कर रहे हैं, जिससे किसानों को मुआवजा वितरित हो सके। बड़ी खबर में देखिए, केंद्रीय बजट में बिहार को मिले सात और एकलव्य स्कूल, इन दो जिलों में इसी सत्र से होगी पढ़ाई। जी हाँ देखिए, कैमूर के अधौरा और पश्चिम चंपारण के रामनगर में भवन बन रहा है। उम्मीद है कि इस सत्र से यहाँ भी पढ़ाई शुरू हो जाएगी। इन दोनों जगहों पर भी सात सौ के लगभग नामांकन होगा। इन तीन जिलों के अलावा बिहार में सात और जगहों पर एकलव्य विद्यालय खोलने का निर्णय लिया गया है। इन सात एकलव्य विद्यालय के लिए अब जगह चिन्हित की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्रीय बजट में देश भर में सात सौ चालीस एकलव्य विद्यालय खोले जाने की घोषणा हुई है। इसमें सात विद्यालय बिहार में खुलने वाले हैं। जिन जगहों पर आदिवासी समुदाय के लोग अधिक रहते हैं, वहीं पर एकलव्य स्कूल खोला जाएगा। ऐसे में बिहार सरकार जल्द ही जगह चिन्हित करेगी। एससी और एसटी वर्ग के बच्चों को शैक्षणिक सुविधा देने के लिए एकलव्य विद्यालय खोला जा रहा है। इसमें छात्र और छात्राएं दोनों के पढ़ने और रहने की व्यवस्था होगी। इस प्रकार अब बिहार में लगभग आठ हजार से अधिक बच्चों का नामांकन एकलव्य विद्यालय में होगा। साथ ही देखिए, इसके लिए बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा शिक्षकों की बहाली की जाएगी। एक विद्यालय में लगभग बीस से पच्चीस शिक्षक होंगे। बड़ी खबर में देखिए, आरजेडी पर बीजेपी का हमला, राजनीति के बबुआ तेजस्वी, अनुभव नहीं और चार विभाग के मंत्री। जी हाँ देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पर बड़ा हमला किया है। पूर्व मंत्री और बिहार विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी ने कहा कि तेजस्वी बिहार के राजनीति के बबुआ है, बगैर अनुभव के चार चार विभाग लेकर बैठे हैं। बीजेपी के हमले से राजद तिलमिला गया है। भाजपा नेता ने तो एक तीर से दो निशाना साधा है। राजद का विरोध करने के साथ साथ कांग्रेस के दर्द को भी हरा कर दिया है। पार्टी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने बीजेपी नेता के बयान पर कड़ा ऐतराज जताया है। पूर्व मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा कि तेजस्वी यादव बिहार के राजनीति में लालू प्रसाद के उत्तराधिकारी हैं। लालू प्रसाद के पास वोट है, लेकिन तेजस्वी यादव क्या है? वह तो अभी बबुआ है, अभी आए ही हैं। सम्राट चौधरी ने पूछा, अभी इन्होंने बिहार के लिए क्या ही किया है। वहीं देखिए, दूसरी तरफ सम्राट चौधरी के बयान पर राष्ट्रीय जनता दल ने कड़ा ऐतराज जताया है। पार्टी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने कहा कि बीजेपी को अभी यह मालूम नहीं है कि तेजस्वी यादव राजनीति के बबुआ नहीं बल्कि दादा है। सत्ता से बाहर होने के बाद भी बीजेपी को यह समझ नहीं आ रहा है। राजद प्रवक्ता ने कहा कि बीजेपी को तेजस्वी यादव का डर इस कदर सता रहा है कि कुछ कुछ भी बोल रहे हैं। बड़ी खबर में देखिए, आईएएस के के पाठक पर कार्रवाई होगी, नीतीश कुमार का आया पहला रिएक्शन, कहा चीफ सेक्रेटरी मामले को देख रहे हैं। जी हाँ देखिए, बिहार के वरिष्ठ आईएएस अधिकारी के के पाठक प्रकरण पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का पहला रिएक्शन सामने आया है। अररिया में समाधान यात्रा के दौरान नीतीश कुमार ने इस मामले में पत्रकारों के सवाल का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि इस मामले की जानकारी उन्हें मिली है, चीफ सेक्रेटरी को जांच का आदेश दिया गया है, जो तथ्य मिलकर सामने आएंगे उसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के सभी अड़तीस जिलों में अप्रैल तक कन्या आवासीय विद्यालय खुलेगा। जी देखिए, राज्य सरकार अप्रैल तक सभी अड़तीस जिलों में पिछड़ा अति पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय शुरू कर देगी। इसके लिए पिछड़ा वर्ग एवं अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने व्यापक कार्ययोजना तैयार की है। इसको लेकर पिछले दिनों विभाग में उच्च स्तरीय बैठक भी हुई है। इसके तहत जहाँ विभाग के पास अपना भवन नहीं है वहाँ किराए के मकान में ही विद्यालय को चालू किया जाएगा। धीरे धीरे विभाग अपने परिसर में विद्यालय स्थापित करेगा। इसके लिए चरणबद्ध तरीके से सभी जिलों में पिछड़ा अति पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय के भवन का निर्माण किया जाएगा। आपको बता दें कि हर जिले में आवासीय विद्यालय में 520 520 छात्राओं के रहने और पढ़ने की व्यवस्था की जाएगी।
बड़ी खबर में देखिए, बिहार में 36 नई रेल लाइनें बिछेगी, सतासी स्टेशनों का भी होगा कायाकल्प। जी हाँ देखिए, आम बजट में बिहार में रेलवे के विकास के लिए पचासी सौ पाँच करोड़ की राशि दी गई है। कई नई परियोजनाओं को भी मंजूरी मिली है। छत्तीस नई रेल लाइन बिछाने के लिए राशि दी गई है। वहीं सत्रह रूटों का दोहरीकरण भी होगा। वहीं उपभोक्ता सुविधाओं पर पूर्व मध्य रेल क्षेत्र में 630 करोड़ रुपए खर्च होंगे। जानकारी के लिए बता दें कि अररिया गलगलिया नई लाइन के लिए 700 करोड़ मिले हैं। अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत बिहार के सतासी स्टेशनों का चयन किया गया है। इन स्टेशनों को अत्याधुनिक बनाया जाएगा। इनके लिए गया के लिए दो सौ छियानवे करोड़, मुजफ्फरपुर के लिए चार सौ बयालीस करोड़, मोतिहारी के लिए दो सौ इक्कीस करोड़ और सीतामढ़ी के लिए दो सौ बासठ करोड़ प्रावधान है। बड़ी खबर में देखिए, महावीर मंदिर के पास फ्लाईओवर से जोड़ेगी बहुमंजिली पार्किंग। जी हाँ देखिए, राजधानी के बुद्धा पार्क स्थित मल्टी लेवल पार्किंग को स्टेशन रोड के फ्लाईओवर से जोड़ने का काम जल्द ही शुरू होगा। पुल निर्माण निगम के कार्य प्रमंडल पटना वन ने इसके लिए निविदा जारी कर दी है। निर्माण कार्य 18 महीने में पूरा कर लिया जाएगा। इस पर चौदह दशमलव छत्तीस करोड़ रुपए की लागत आएगी। मल्टी लेवल पार्किंग को फ्लाईओवर से जोड़ने के लिए चौरानवे मीटर लंबे और साढ़े सात मीटर चौड़े ओवरब्रिज का निर्माण होगा। इसके बाद मल्टी लेवल पार्किंग की उपयोगिता काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी। में देखिए, पटना हाईकोर्ट में असिस्टेंट के पद पर निकली बम्पर वैकेंसी, 6 फरवरी से शुरू होगा आवेदन, लाखों में है सैलरी। जी हाँ देखिए, पटना हाईकोर्ट में असिस्टेंट के पद पर बम्पर भर्ती निकली है। इस रिक्रूटमेंट में 550 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। आवेदन 6 फरवरी 2023 से शुरू होगा और अप्लाई करने की अंतिम तारीख 7 मार्च 2023 से अंतिम तारीख के पहले बताए गए प्रारूप में अप्लाई कर दे। आवेदन करने के लिए आधिकारिक website Patna high court dot government dot in पर आवेदन केवल ऑनलाइन होंगे और किसी भी माध्यम से किया गया आवेदन स्वीकार नहीं होगा। इस पद के लिए कैंडिडेट के पास किसी भी स्ट्रीम में मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। साथ ही में कंप्यूटर एप्लीकेशन में डिप्लोमा होना अनिवार्य है। वहीं इस पद के आयु सीमा की बात करें तो इनके लिए आयु सीमा अठारह से सैंतीस साल तय की गई है। बड़ी खबर में देखिए, बिहार के अलग अलग रूटों से गुजरेगी दो वंदे भारत एक्सप्रेस, पटना और बनारस से हावड़ा के लिए चलेगी ट्रेन। जी हाँ देखिए, बिहार के लोगों को केंद्रीय बजट में बड़ी सौगात मिली है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इस साल बिहार के लोगों को वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन देने की सौगात दी है। आपको बता दें कि पहली वंदे भारत ट्रेन पटना से हावड़ा रोड पर और दूसरी ट्रेन वाराणसी से गया के रास्ते हावड़ा के लिए चलेगी। यह बता दें कि वर्तमान में पटना से हावड़ा के लिए दुरंतो व जनशताब्दी एक्सप्रेस सहित कुछ ट्रेनें चलती है। वही वंदे भारत ट्रेन दुरंतो व जनशताब्दी की तुलना में तेज चलेगी और यात्रियों को कम समय में ही गंतव्य स्टेशन तक पहुंचाएगी। आज के लिए बस इतना ही।
इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।